हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में एक बहुत ही सुंदर blouse के बैक डिज़ाइन शेयर करूंगी और ये मेरा मेन कपड़ा है और इस डिज़ाइन को मैं अस्तर के साथ बनाऊंगी। सबसे पहले हम अस्तर के ऊपर कटिंग करेंगे और अस्तर को पहले हम अपनी तरफ फोल्ड करके रखेंगे। तो बैक पार्ट की कटिंग करने के लिए सबसे पहले आधा इंच ऊपर की तरफ हम एक सीधा लाइन ड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद उसी लाइन के ऊपर की तरफ हम यहाँ पर अपने लेंथ के लिए मार्क लगाएंगे। तो यहाँ पर मैं टोटल लेंथ रखूँगी पंद्रह इंच, उसमें एक इंच मार्जिन के लिए प्लस करके सोलह इंच पर मार्क लगाएंगे। उसके बाद सामने भी हम सोलह इंच पर एक मार्क लगाएंगे और यहाँ पर मैं शोल्डर ले रही हूँ साढ़े पाँच इंच यानी कि फाइव पॉइंट फाइव इंच और उसके नीचे भी मार्क लगाएंगे। और फिर यहाँ पर मैंने आर्म होल आधा इंच बढ़ाकर छः इंच ले लिया है। अब हम सारे ही पॉइंट को मिला देंगे इस तरीके से। शोल्डर और आर्म होल इस तरीके से मिलाना है और फिर लाइन को इस इस तरफ हमें सीधा कर देना है। अब हम यहाँ पर आधा इंच बाहर की तरफ तिरछी में एक लाइन ड्रॉ करेंगे। उसके बाद यहाँ पर मेरा चेस्ट का चौथा भाग दस इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए ले लेंगे। चेस्ट था मेरा फोर्टी इंच और यहाँ पर हम आर्म होल का शेप को ड्रॉ कर लेंगे इस तरीके से। उसके बाद कमर थर्टी टू इंच, उसका चौथा भाग आठ इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए जितना भी आप ऊपर लेंगे वही आपको नीचे भी मार्जिन लेना है। और एक इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है बैक पार्ट में प्लेट्स लगाने के लिए। अब हम बाहर वाली लाइन को इस तरीके से मिला देंगे और यहाँ पर हम आधा इंच से भी कम शोल्डर को डाउन कर लेंगे इस तरीके से। अब हमारी मार्किंग हो चुकी है, तो अब हम यहाँ पर बैक पार्ट की कटिंग कर लेंगे। तो अस्तर वाली पार्ट को मैंने मेन कपड़े के ऊपर रखकर कटिंग भी कर लिया है। अब हम यहाँ पर बैक पार्ट में जो नेक बनाएंगे उसका कटिंग करेंगे। उसके लिए मैंने पेपर पेस्टिंग लिया है, सबसे पतला वाला पेस्टिंग ही मैंने लिया है। ऊपर से मैंने नेक का चौड़ाई लिया है दो इंच। उसके बाद नेक का लेंथ मैं यहाँ पर रख रही हूँ ग्यारह इंच। नेक का लेंथ को आप कम ज़्यादा रख सकते हैं। और नीचे से विड्थ में मैंने लिया है तीन इंच, इसमें आप आधा इंच बढ़ा भी सकते हैं। उसके बाद ऊपर से हम लाइन को इस तरीके से मिला देंगे। अब हमारी यहाँ पर जो बॉक्स बन गई है इस पर हम इस तरीके की शेप को ड्रॉ कर लेंगे, ये देखिए। और उसके बाहर हम पौने एक इंच के मार्जिन लेकर इस तरीके से मार्किंग कर लेंगे। अब हम यहाँ पर सबसे पहले अंदर वाली मार्किंग को कटिंग करेंगे, उसके बाद बाहर वाली मार्किंग को कटिंग कर लेंगे। अब हम इस पैटर्न के ऊपर एक्स्ट्रा कपड़े को रखेंगे और इसके ऊपर आयरन से प्रेस लगा लेंगे ताकि हमारी पेस्टिंग कपड़े के साथ अच्छे से अटैच हो जाए। इसके बाद इस पैटर्न के अब बाहर आधा इंच का मार्जिन लेकर हम बाकी एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे इस तरीके से। और जो हम आधा इंच का मार्जिन ले रहे हैं इसे हम पेस्टिंग के ऊपर ही फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। तो उससे पहले हम इसे इस तरीके से डबल फोल्ड में रखेंगे और साइड में हमारा पेस्टिंग अच्छे से बराबर होना चाहिए। उसके बाद हम जॉइंट वाली साइड पर अच्छे से आयरन से प्रेस कर लेंगे जिससे हमारी इसके सेंटर वाला पॉइंट हमें मिल जाएगा। ये देखिए बहुत ही अच्छा हमें सेंटर वाली लाइन मिल जाएगी। इसके बाद मेन कपड़े को भी हम इस तरीके से साइड से फोल्ड कर लेंगे और जॉइंट वाली साइड पर आयरन से प्रेस लगा लेंगे ताकि इस कपड़े का भी सेंटर पॉइंट हमें मिल सके इस तरीके से।
एक्स्ट्रा आपको चौक से मार्क लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब हम इसके पीछे यानी कि मेन फैब्रिक के रॉन्ग साइड पर हम अस्तर को रखेंगे और यहाँ पर हम साइड से सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर हम सबसे पहले पेस्टिंग के बाहर जो आधा इंच का मार्जिन था उसे हम पेस्टिंग के ऊपर ही फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे और बहुत ही फिनिशिंग से हमारी सिलाई आनी चाहिए इस तरीके से। और इसके बाद हम बैक पार्ट पर भी सिलाई लगा लेंगे ताकि मेन फैब्रिक और अस्तर दोनों अच्छे से जॉइंट हो जाए। तो यहाँ पर आप आधा इंच का मार्जिन ले सकते हैं या फिर उससे कम भी मार्जिन ले सकते हैं। तो इस तरीके से फिनिशिंग से हम यहाँ पर अच्छे से सिलाई लगा लेंगे। इसके बाद हमें इसके सेंटर वाली लाइन के साथ पेस्टिंग वाली कपड़े की लाइन मिला के रखना है। देखिए मैंने आपको चौक से मार्क लगाकर भी दिखाई है। और ये पेस्टिंग वाली कपड़े की लाइन और हमारी मेन बैक पार्ट की लाइन दोनों अच्छे से मिलनी चाहिए। उसके बाद हमने एक पिन लगा लिया है। सबसे पहले हमें बिल्कुल सेंटर से एक सीधा सिलाई लगाना है यहाँ पर, ताकि हमारी दोनों ही कपड़ा एक साथ में अच्छे से अटैच हो जाए। उसके बाद हमने जो डिज़ाइन बनाई है उसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे बहुत ही फिनिशिंग से। तो सिलाई मैंने यहाँ पर लगा लिया है। अंदर की एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके मैंने निकाल दिया है। उसके बाद इसके अंदर आपको छोटे-छोटे से कट लगाना है सिलाई को छोड़कर, ताकि हमारी पेस्टिंग को हम मेन कपड़े की रॉन्ग साइड पर अच्छे से पलट सके। तो पहले हम इस तरीके से एक साइड पर करके अपने हाथ नाखून से इस तरीके से प्रेस लगाएंगे तो पेस्टिंग मेन कपड़े की रॉन्ग साइड पर अच्छे से फोल्ड हो जाएगी। ये देखिए। अब हम यहाँ पर गोटा वाली लेस लगा लेंगे। आप चाहे तो किसी और लेस भी इसके अंदर लगा सकते हैं। तो गोटा वाली लेस का सिर्फ ट्रायंगल वाला साइड विजिबल रहेगा और बाकी साइड कपड़े के अंदर अच्छे से दब जाएगी। इसी तरीके से हमें गोटा वाली लेस को लगाना है और जो सिलाई लगाएंगे वो बिल्कुल डिज़ाइन के किनारे से लगाना है। तो यहाँ पर हम ऐसे ही सिलाई लगाते जाएंगे, लेकिन हमारी डिज़ाइन के अंदर एक छोटा सा कॉर्नर है नीचे, वहाँ पर हम लेस को कट कर लेंगे और यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे। तो फिर से हम वहीं से लेस को लगाना स्टार्ट करेंगे और बाकी जगह पर हम लेस को लगा लेंगे। तो इसी तरीके से लेस लगाने से क्या होगा, तो हमारे डिज़ाइन के अंदर जो कॉर्नर है वो बहुत ही अच्छे से तैयार होके आएगा। लेस लगाने के बाद भी वो कॉर्नर अच्छे से दिखाई देगा। तो इसी तरीके से आप लेस लगाइए। इसके बाद हम बैक पार्ट में जो प्लेट्स लगाते हैं वो लगा लेंगे। तो यहाँ पर हम बैक पार्ट को इस तरीके से फोल्ड करके रखेंगे और यहाँ पर जो जॉइंट है वहाँ से हम मार्किंग करेंगे। तो नीचे से विड्थ पर मैं लगाई है चार इंच पर और लंबाई भी मैंने लिया है चार इंच। तो चार इंच बाई चार इंच पर आपको प्लेट्स का सिलाई लगाना है। तो दूसरे तरफ भी बिल्कुल सेम तरीके से हम चार इंच विड्थ पर और चार इंच लेंथ पर मार्क लगाई है और यहाँ पर हम नीचे से ही सिलाई लगाएंगे। तो इस तरीके से हमने फोल्ड किया है ताकि हमारी लाइन इस तरफ आ सके। और यहाँ पर हम नीचे से आधा इंच का मार्जिन लेंगे और ऊपर पे आके बिल्कुल कोने पर मिला देंगे इस तरीके से। और यहाँ पर आप किसी भी तरीके की टाँका मत लगाइएगा, टाँका लगाने से इसका लुक ख़राब हो जाता है। तो इस तरीके से यहाँ पर हम दूसरे तरफ भी सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए।
तो ऊपर वाली जगह जब भी आएगा वहाँ पर आपको बिल्कुल कोने से मिला देना है। तो यहाँ पर मैंने रेड कलर का लेस लिया है और लेस को मैं छोटे-छोटे पीस पर कटिंग कर लूँगी जिससे मैं डिज़ाइन बनाऊँगी। और इसका लेंथ मैं यहाँ पर रख रही हूँ 2.5 इंच। यहाँ पर आप इसी तरीके की लेस ले सकते हैं, किसी और डिज़ाइन भी हो सकता है आपके लेस की, लेकिन लेस पतला होना चाहिए। इसके अलावा आप कोई डोरी बना सकते हैं, कपड़े का ही डोरी। आपका जो मेन कपड़ा होगा उसके कॉन्ट्रास्ट कलर पर आप डोरी बनाकर इस डिज़ाइन को बना सकते हैं, वो भी अच्छा लगेगा। तो इस तरीके से मैंने सारे ही पीसेस को कट कर लिया है। तो इसे हम गुलाई वाली शेप पर इस तरीके से रखकर नीचे से सिलाई लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से। और यहाँ पर आपको नेक लाइन से थोड़ा सा दूर, यानी कि नेक लाइन से थोड़ा सा पीछे की तरफ हम इसे रखेंगे। ऐसे ही बाकी सारे पीसेस को रखकर सिलाई लगाएंगे और कोई भी गैप नहीं देना है इसके अंदर। और यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान देना है कि ये जो हम डिज़ाइन बना रहे हैं, डिज़ाइन का जो सामने जो गोलाई वाला साइड है तो उस तरफ आपको बिल्कुल सेम साइज़ में रखना है सारे ही पीसेस को। और दूसरा साइड से अगर आपका लेस ज़्यादा हो रहा है तो उसे हम बाद में कटिंग कर लेंगे, लेकिन जो गुलाई वाला साइड है वो बिल्कुल एक समान होना चाहिए, तो तभी आपका डिज़ाइन जो है वो बनने के बाद ज़्यादा अच्छा लगेगा। इसके अलावा आपको शोल्डर वाली लाइन पर आधा इंच का गैप रखना है और यहाँ पर ये जो डिज़ाइन के बाहर जो एक्स्ट्रा हो रहा है उसे आपको कट करके निकाल देना है, क्योंकि इसके ऊपर हम लेस लगाएंगे और लेस लगाने के बाद इस डिज़ाइन के बाहर जो एक्स्ट्रा दिख रहा है वो भी नहीं दिखेगा, वहाँ पर भी फिनिशिंग आ जाएगी। अब हम इसके ऊपर लेस लगा लेंगे। आप अपने पसंद से कोई भी लेस ले सकते हैं, लेकिन लेस आपका डिज़ाइन के ऊपर अच्छे से घूम घूम पर अटैच हो वही देखकर आपको लेस लेना होगा। तो इसी तरीके से अच्छे से हम लेस को यहाँ पर लगा लेंगे। तो यहाँ पर हमने लेस लगाकर इसे कंप्लीट कर लिया है। अब हम डिज़ाइन के ऊपर मोती लगाएंगे। तो उसके लिए धागे को आपको फोर फोल्ड करके लेना होगा और अब हम यहाँ पर सबसे पहले ऊपर से मोती लगाना स्टार्ट करेंगे। तो मेरे लेस में दो कॉर्नर है, तो पहले हम नीचे से ऊपर सुई को ले आएंगे, उसके बाद हम मोती डालेंगे इसके अंदर और फिर दूसरे कॉर्नर से हम फिर से पीछे ले जाएंगे सुई को। और यही तरीका एक या दो बार रिपीट करना है, इससे ज़्यादा नहीं करना है, क्योंकि धागे को हमने चार फोल्ड करके लिया है। और ऐसे ही सुई को ऊपर नीचे करने के बाद हम पीछे से दो बार नॉट लगा देंगे। तो बिल्कुल सेम तरीके से हम यहाँ पर पूरे डिज़ाइन के ऊपर मोती लगा लेंगे। तो अगर आप डोरी लगाकर इस डिज़ाइन को बनाई है तो आपको दो कॉर्नर निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर आपने लेस लगाकर डिज़ाइन को बनाई है यानी कि मेरी तरह, तब आपको दो कॉर्नर निकालने की ज़रूरत पड़ेगी, जैसे मैंने मोती लगाई है। ये देखिए मोती लगाकर मैंने डिज़ाइन को कंप्लीट कर लिया है। तो आपका आज का डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइए। और वीडियो अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करके रखें ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ आपके पास नोटिफिकेशन चला जाए। और आप मुझे Facebook और Instagram पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।